नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं miscellaneous exercise 2, जो कि बहुत ही इजी है। अगर आपने एक्सरसाइज को अच्छे से किया है तो miscellaneous exercise के सम्स आपको बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं लगेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए ये है आपका पहला क्वेश्चन। तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि which of the following relations are functions, if it is a function determine its domain and range. देखो यहाँ पे कुछ रिलेशंस दिए गए हैं, आपको बताना है कि क्या ये फंक्शन है। अगर ये फंक्शन है तो फिर आपको वहाँ पे डोमेन और रेंज भी बताना है, ठीक है। तो आपको पता है ना फंक्शन के लिए मैंने कौन सी कंडीशन बताई थी, कौन सी कंडीशन बताई थी, समझिए एक सेट है, पहला सेट, जैसे कि ये एक सेट है, ठीक है, ये हो गया आपका दूसरा सेट। तो पहले सेट के अंदर इन दोनों का रिलेशन है, ठीक है। तो पहले सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं सबका इमेज दूसरे सेट में होना चाहिए और एक ही इमेज होना चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पर वो वाली कंडीशन सेटिस्फाई हुई मतलब ये क्या है, फंक्शन है, और अगर नहीं हुई तो ये फंक्शन नहीं है, समझे। चलो करते हैं। तो यहाँ पे देखो, अ, ये सभी आपके क्या हो जाएंगे, ये जो पहला वाला यहाँ पे नंबर दिखाई दे रहा है पहले प्लेस पे नंबर, ये सभी क्या हो जाएगा आपका पहले सेट के एलिमेंट्स, ठीक है, पहले सेट के एलिमेंट्स, और ये सभी आपके दूसरे सेट के एलिमेंट्स हो जाएंगे। चलो मैं आपको लिख करके बताती हूँ। जैसे यहाँ पे है 2, फिर 1, 1 नहीं है, 2 4 6 8 10, ओके, 2 4 6 8 10 12 और 14, ठीक है। फिर दूसरे सेट के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7, चलिए लिख देते हैं 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। अब देखो किसका रिलेशन किसके साथ है, तो 2 का रिलेशन 1 के साथ है, चलो 4 का रिलेशन 2 के साथ, अच्छी बात है, 6 का रिलेशन 3 के साथ है, 8 का 4 के साथ, 10 का 5 के साथ, 12 का 6 के साथ और 14 का 7 के साथ। तो बताइए जो कंडीशन मैंने फंक्शन के लिए बताई थी वो सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं। ध्यान से देखो, पहले सेट के हर एक एलिमेंट का इमेज सेट बी के, अ, दूसरे सेट के अंदर है और एक ही इमेज है, किसी एलिमेंट के दो दो इमेज आपको दिखाई दे रहे हैं, ऐसे जा रहा है क्या? नहीं नहीं, ये तो ऐसे ही जा रहा है, है ना। मतलब ये क्या है, ये फंक्शन है। तो लिख दीजिए यहाँ पे आंसर करके, क्या लिखोगे, the given relation is a function, ठीक। अच्छा ये फंक्शन क्यों है, इसका कारण आप क्या लिखोगे, तो आपको पता है ना ये होता है डोमेन और ये होता है कोडोमेन, ठीक है। तो इसका रीज़न आप क्या लिखोगे, ऐसे लिखिएगा, बिकॉज अगर रीज़न पूछा गया तो आप सब कुछ समझ करके रखो, because here every element, every element in domain has unique image in Image in codomain. Okay, तो हमने यहाँ पे रीजन भी लिख दिया कि एवरी एलिमेंट इन डोमेन, यानी डोमेन के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं सबका यूनिक इमेज कोडोमेन के अंदर प्रेजेंट है। So therefore it is a function. अब अगर ये फंक्शन है तो उसका डोमेन और रेंज भी बताइए। तो ये तो बड़ा ही सिंपल है, यहाँ पे लिखेंगे therefore domain is equal to, domain क्या होता है ये देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ, ये सारे एलिमेंट्स उठाओ और लिख दो ना, या फिर इधर से देखना चाहते हो तो ये जो पहले प्लेस पे नंबर आ रहा है उसको लिख दो, दो चार छः आठ दस बारह फोर्टीन, ठीक है, डोमेन हो गया। अब रेंज की बात करेंगे तो रेंज यहाँ पे क्या होगा, रेंज क्या होगा, क्या होता है रेंज? तो डोमेन के जो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, उनका रिलेशन जिसके साथ होगा, ठीक है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं। तो टू का रिलेशन वन के साथ, फोर का रिलेशन टू के साथ, ठीक है, सबका रिलेशन है इस सारे एलिमेंट से, तो इन सभी को लिख दीजिए one two three four five six और सेवन। अगर इसमें से देखना चाहते हो तो ये देखो one two three four five six seven. Okay, यहाँ पे आपका फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अच्छा, क्या ये हमको ये फिगर बना करके दिखाने की ज़रूरत है? जी नहीं, आपको बना करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही लिखना है, वो तो मैंने आपके समझने के लिए बनाया था। अब अगला वाला ज़रा देख लीजिए, बताइए क्या ये फंक्शन है, ध्यान से देखो ज़रा, क्या ये फंक्शन है। तो देखो यहाँ पे जीरो का रिलेशन जीरो के साथ, ठीक है, वन का रिलेशन वन के साथ, वन का रिलेशन माइनस वन के साथ, तो ऐसे चलेगा क्या? नहीं चलेगा। देखो मैं आपको बताती हूँ, पता है ये कैसा है। देखो यहाँ पे ये आपका पहला सेट, ये आपका दूसरा सेट, ठीक है। तो पहले सेट के अंदर एक ज़ीरो एलिमेंट है, यहाँ पे एक ज़ीरो है, तो इसका रिलेशन इसके साथ, ठीक है, अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पे वन है, इधर माइनस वन है, इधर वन है, ठीक है। तो आप देखना वन का रिलेशन वन के साथ है, वन का रिलेशन वन के साथ, फिर आगे क्या बोला जा रहा है, वन का रिलेशन माइनस वन के साथ, इस वन का रिलेशन दो लोगों के साथ है, ऐसा चलेगा नहीं, एक का रिलेशन एक ही के साथ होना चाहिए, पर यहाँ पे तो दो लोग के साथ है, ऐसे जा रहा है, ऐसे ऐसे जा रहा है ना, मतलब ये फंक्शन नहीं है। आगे भी जब आप देखोगे ना तो फोर का रिलेशन टू के साथ भी है और फोर का रिलेशन माइनस टू के साथ भी है, दो लोगों के साथ है, नहीं चलेगा। इधर देखो, इधर नाइन का थ्री के साथ, नाइन का माइनस थ्री के साथ, सिक्सटीन का फोर के साथ, सिक्सटीन का माइनस फोर के साथ। तो बताइए क्या ये रिलेशन है, अ, क्या ये फंक्शन है? जी नहीं, ये फंक्शन नहीं है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, the given relation is not a function, the given relation is not a function. अच्छा, इसका कारण आप क्या लिखोगे? मैंने तो आपको कारण बता दिया है, पर लिखना कैसे है वो तो बता दो। तो यहाँ पे लिखिएगा because हियर क्या है यहाँ पर, इसका कारण क्या है, तो एलिमेंट ए, अ, 1 4 9 और 16, चलो लिखते हैं here 1 4 9 and 16 have, 16 have 2 images, है ना, सभी के दो इमेजेस हैं, 2 इमेजेस, इनके दो दो इमेजेस हैं, सो देयरफॉर ये फंक्शन नहीं है। क्लियर है? अब अगर ये फंक्शन नहीं है तो आपको डोमेन और रेंज भी बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आपका रिलेशन फंक्शन रहेगा तभी आप वहाँ पे डोमेन और रेंज बता सकते हो। जब ये फंक्शन ही नहीं है तो डोमेन और रेंज बताओगे कहाँ से, सही है ना। चलो अब थर्ड वाला कर लेते हैं। तो थर्ड में क्या दिया है, चलो देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे है 1 1 3 1 5 2, 1 1 3 1 और ये आ गया 5 और 2, ठीक है। तो बताइए क्या ये फंक्शन है, चलो चेक करते हैं। अब इसमें चेक करना क्या है, देख करके ही बता सकते हो। चलो फिर भी ड्रॉ करके आपको बताती हूँ अच्छे से। इधर ये सेट, इधर दूसरा सेट, 1 3 5, 1 3 5, 1 1 2, तो 1 और 2 लिखेंगे क्योंकि सेट के अंदर रिपीटेशन इज नॉट अलाउड है ना। 1 दो बार है तो एक ही बार लिखने का। आप देखो 1 का रिलेशन 1 के साथ, ठीक है चलो। फिर 3 का रिलेशन भी 1 के साथ है और 5 का रिलेशन 2 के साथ है, तो ऐसे चलेगा क्या? हाँ ना, ऐसे चलेगा, ऐसे चलेगा, ये फंक्शन है, है ना। देखो ऐसे नहीं चलेगा, अगर 10 का रिलेशन इसके साथ भी और इसके साथ भी है तो ऐसे नहीं चलेगा, लेकिन ऐसे चलेगा। 1 का एक ही इमेज है, 3 का भी एक ही इमेज है, दो दो इमेज है क्या? नहीं ना, मतलब इट इज़ अ फंक्शन। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे आंसर में कि the given relation is a function, a function. इसका रीज़न क्या लिखोगे? तो ऊपर मैंने आपको लिख करके बताया था ना, यही रीज़न आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। अभी मैं आपको डोमेन और रेंज बता देती हूँ। आपको डोमेन बताना है और रेंज बताना है। तो डोमेन यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये देखो, ये 1 3 5, ये सभी आपके डोमेन हो जाएंगे। और फिर यहाँ पे रेंज क्या होगा, देखो, तो 1 का रिलेशन 1 के साथ है, 3 का रिलेशन 1 के साथ है, तो 1 दोबारा से लिखेंगे क्या? नहीं, एक बार लिख चुके ना, बस हो गया। 5 का रिलेशन 2 के साथ, यहाँ पे लिख दीजिए 2, समझे। तो ये आपका डोमेन, ये आपका रेंज हो गया। यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। इसमें 3 सब क्वेश्चन दिए गए थे, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है, जिसमें से ये फंक्शन है, ये फंक्शन है, लेकिन ये फंक्शन नहीं है, ठीक है। चलिए इसको मैं मिटा देती हूँ और इसको भी मिटा देती हूँ क्योंकि ये आपको बना करके दिखाना नहीं है।
यहाँ पर देखिएगा ये आपका सेकंड क्वेश्चन है, तो ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन हमने पहले सॉल्व नहीं किए हैं क्योंकि एक्सरसाइज 2.1 में इस टाइप का क्वेश्चन आया ही नहीं था, अभी आया है तो चलिए इसको भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक फंक्शन दिया गया है, ठीक है, जहाँ पर रिलेशन क्या है आर टू आर, मतलब real number to real number. जैसे समझिए आपके पास दो सेट है, ठीक है, ये आपका पहला सेट, ये आपका दूसरा सेट, ये है सेट ऑफ रियल नंबर्स, ये भी है सेट ऑफ रियल नंबर्स, दोनों का आपस में क्या है स्टूडेंट, मतलब रिलेशन है, ओके। तो ये यहाँ पे दिया गया है। अभी देखो एफ ऑफ एक्स क्या है, फंक्शन क्या है, three x upon five plus two और x belongs to real number, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। तो फिर हमें प्रूफ क्या करना है, देखो show that f is one one and onto function, यानी हमें प्रूफ करना है कि ये जो फंक्शन दिया गया है ये क्या है, वन टू वन और ऑन टू फंक्शन है, ठीक है, ये हमें प्रूफ करना है। उसके बाद हमें क्या फाइंड आउट करना है, इनवर्स भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम वन टू वन और ऑन टू ऐसा प्रूफ करेंगे इसको। तो सबसे पहले वन वन करते हैं, तो कैसे होगा ध्यान से समझिएगा, पहली बार कर रहे हो ना, आपके लिए सब कुछ नया है, क्योंकि ऐसा मैंने आ, कैसे प्रूव किया जाता है ये कभी मतलब पहले नहीं सिखाया, इसीलिए ये नया है तो आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, लेकिन कोई नहीं, एक से दो बार प्रैक्टिस करोगे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम लिखते हैं फॉर वन वन, ठीक है, फॉर वन वन। अभी वन वन के लिए एक कंडीशन होती है, देखो अगर हमने ये लिया f of x one is equal to f of x two, ठीक है, ये दोनों हमने लिया और फिर इसको सॉल्व करते गए करते गए और लास्ट में ये आंसर आता है x one is equal to x two, ठीक है। अगर ऐसा आया x one is equal to x two आया तो फिर हम बोल देंगे कि the given function is one one function, okay. तो चलिए सबसे पहले वन वन, देखो वन वन के लिए ये कंडीशन है, याद रखिएगा, कभी ऐसा एग्जाम में आए तो आप बता सकते हो, ठीक है। तो आ, क्या करना पड़ेगा हमें, ये लेना पड़ेगा। तो देखो एफ एक्स वन ले लेंगे, फिर यहाँ पे एफ ऑफ एक्स टू ले लेंगे। अभी एफ ऑफ एक्स क्या है यहाँ पे, three x, three x upon five plus two, right. तो यहाँ पे एक्स के प्लेस पे अभी एक्स वन लिखेंगे, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, three x one upon five plus two which is equal to f of x two. तो एक्स के प्लेस पे क्या रखेंगे, एक्स टू, तो क्या हो जाएगा three x two upon five plus two, right. अब क्या होगा जरा बता दीजिए। तो प्लस टू प्लस टू दोनों भी प्लस में है, तो अगर मैं इसको लूंगी तो ये माइनस में हो जाएगा, दोनों कैंसिल ही होने वाले, इससे अच्छा पहले ही कैंसिल कर दो, ठीक है भाई। अब क्या होगा, इन सभी को भी तो कैंसिल कर सकते हो, इसको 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 कैसे कैंसिल कर सकते हैं बताओ मुझे। देखो आपको बताती हूँ, अगर मैंने फाइव को इधर लिया, लेट सपोज, अभी देखो इधर ये आया है three x one upon five which is equal to three x two upon five, ठीक है। मैंने बोला फाइव और थ्री को इधर ले लेती हूँ, तो फाइव ऊपर थ्री नीचे, राइट, ऐसे ही होगा। तो फाइव से फाइव कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, इससे अच्छा इन दोनों को पहले ही कैंसिल कर दो, है ना, इधर लेने देने की क्या ज़रूरत है, आपको समझ आ रहा है तो पहले ही कैंसिल कर दो, ठीक है।
तो अब यहाँ पर हमें क्या मिला, x one is equal to x two, और यही तो कंडीशन मैंने बताई थी वन वन के लिए, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, x one is equal to x two आया, it means the given function is one one function. तो यहाँ पे लिख दीजिए देयरफॉर फंक्शन इज, यहाँ पे लिखिएगा f is one one function, ठीक है, f is one one function, ठीक है, ये क्या है, वन वन फंक्शन है। चलिए ये तो हो गया है ना, ये तो आपको समझ में आ गया, इजी था। अब नेक्स्ट वन क्या है, हमें ना ये भी प्रूव करना है कि ये जो फंक्शन दिया गया है ये ऑन टू फंक्शन भी है। तो कैसे करोगे, चलो आपको समझाती हूँ। अभी ऑन टू के लिए कंडीशन क्या है, समझिएगा मेरी बात को ध्यान से। यहाँ पे ये तो वन वन के लिए था ना, अभी फॉर ऑन टू, ऑन टू के लिए क्या करेंगे पता है, देखो बहुत ही सिंपल है, ध्यान से समझ लो, नया नया है इसलिए थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा पर कोई नहीं, समझ आएगा। यहाँ पे ऐसे लिखने का f of x is equal to y, ऐसे लिखने का, क्या लिखने का, f of x is equal to y, ठीक है। एफ ऑफ एक्स क्या है स्टूडेंट, ये है पूरा, चलो लिख दो three x upon five plus two which is equal to y, ठीक है। अभी देखो इधर वाई है ना, तो अब क्या करोगे पता है, एक्स को अकेला करो, पहले वाई अकेला था, अभी एक्स को अकेला करो, एक्स को इधर रखेंगे, ये टू को उधर ले लो तो वाई माइनस टू, फिर थ्री को उधर ले लेंगे तो थ्री और फाइव को, ठीक है, फाइव को भी लेना है थ्री को भी, तो क्या हो जाएगा फाइव ऊपर थ्री नीचे। तो आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया। अब आगे देखिएगा आगे क्या होगा, यहाँ पर मैंने लिखा x is equal to five upon three को मैंने आगे लिख दिया, उसके बाद यहाँ पर y माइनस टू लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा, देखिए ये तो हमें मिल चुका है, पहले क्या था, पहले y is equal to ये पूरा था, राइट। अब हमें क्या मिला, x is equal to this, okay. तो आपको पता है कि समझिए ये पहला सेट ये दूसरा सेट, ठीक है, सेट ऑफ रियल नंबर्स, ये भी क्या है, सेट ऑफ रियल नंबर्स, दोनों का क्या है, रिलेशन है आर टू आर, ठीक है, इस तरीके से समझ में आया, फ्रॉम आर टू आर ऐसे करके रिलेशन है। तो ये भी पूरा रियल नंबर है, ये भी रियल नंबर है। तो अगर मैं y का वैल्यू कोई भी रियल नंबर ले लूँ, y मतलब क्या, इस सेट के अंदर का एलिमेंट, और x मतलब क्या, इस सेट के अंदर का एलिमेंट, राइट, समझ में आ रहा है कि नहीं। तो y का वैल्यू अगर मैं कोई भी रियल नंबर ले लूँ, जैसे one two three four five six, कुछ भी ले लो, कुछ भी, माइनस वन माइनस टू, ठीक है, जैसे समझिए कोई एक नंबर आप ही बता दीजिए क्या ले ले, चलो हम टू ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे फाइव अपॉन थ्री है, चलो अच्छी बात है। इधर अगर मैंने y का वैल्यू क्या ले लिया जी, y का वैल्यू टू भी ले सकते हो, चलो टू ही ले लेते हैं ना, अभी बोल दिया है तो टू ही ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे five upon three into two minus two करोगे तो जीरो, और five by three into zero करेंगे तो जीरो। अब बताइए जीरो रियल नंबर है क्या? जी हाँ, जीरो रियल नंबर है। मतलब क्या, जब y का वैल्यू हमने टू लिया, ठीक है, तो फिर यहाँ पे x का वैल्यू क्या आता है, जीरो आता है, राइट। मतलब देखो, ये जो आपका ये टू एलिमेंट है, ठीक है, मतलब इस सेट के अंदर जो टू है इसका प्री इमेज क्या हो गया, ज़ीरो। मतलब ये जो ज़ीरो आया है ये पहले वाले सेट के अंदर प्रेजेंट है, राइट, प्रेजेंट है। वही तो हम लेते हैं ना, वही लेते हैं। ऑन टू फंक्शन में होता क्या है बताइए, होता क्या है बताइए। जो आपका दूसरा वाला सेट होता है यानी जो आपका कोडोमेन होता है उसके सारे एलिमेंट्स के प्री इमेजेस पहले सेट के अंदर होते ही होते हैं। ऑन टू फंक्शन याद है कि भूल गए, बताया था ना मैंने, एक भी एलिमेंट इधर खाली नहीं बचना चाहिए, सबके सब बिजी होने चाहिए, सबका प्री इमेज पहले वाले सेट के अंदर होना ही चाहिए। तो है ना, जब हमने यहाँ पे टू लिया तो इधर जीरो आया और जीरो रियल नंबर के सेट में आता है, समझे। तो इसका प्री इमेज इधर प्रेजेंट है, समझे। अच्छा कोई और नंबर ले लो, कोई और रियल नंबर में से कोई और नंबर ले लो, वन ले लो। वन अगर लिया तो इधर वन लिया तो क्या आएगा, वन माइनस टू करोगे तो माइनस वन, मतलब माइनस फाइव अपॉन थ्री। अब बताना minus five upon three real number है क्या, मतलब वन लिया तो वन लिया तो क्या आया माइनस फाइव अपॉन थ्री, जो रियल नंबर के सेट में आता है, मतलब वन का प्री इमेज इस सेट के अंदर प्रेजेंट है, यानी कोई भी ऐसा रियल नंबर है ही नहीं जो आप यहाँ पे रखोगे तो आपको x का वैल्यू नहीं मिलेगा, जरूर मिलेगा, ठीक है। यानी हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि for all y, all y मतलब सबके सब y, ठीक है, ऑल y बिलोंग्स टू क्या लिखोगे, रियल नंबर्स, ठीक है। तो जब हम y का वैल्यू कोई भी रियल नंबर लेंगे तो हमें x का वैल्यू भी क्या मिलेगा, रियल नंबर ही मिलेगा। तो x इज इक्वल टू यहाँ पे क्या है, five upon three y minus two, ठीक है, यानी विच बिलोंग्स टू क्या लिखोगे यहाँ पे, रियल नंबर्स, ठीक है। सबके सब एलिमेंट्स क्या है, बिजी है, कोई भी खाली नहीं बैठा है, तो ये कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई हो गई। आप ही सोच लीजिए अपने मन से कोई भी एक ऐसा नंबर, ठीक है, आपने यहाँ पे y के जगह पे रखा और x का वैल्यू इस सेट से बाहर आया, आएगा क्या, नहीं। दो टाइप के नंबर होते हैं, एक तो होता है इमेजिनरी, दूसरा होता है रियल, ठीक है। तो यहाँ पर रियल की बात की जा रही है और इमेजिनरी तो आने नहीं वाला। इमेजिनरी क्या होता है, रूट के अंदर माइनस में कोई नंबर रहा तो उसको कहते हैं इमेजिनरी। तो रूट तो यहाँ पे आएगा नहीं, माइनस तो बहुत दूर की बात है, है ना, मतलब माइनस आ सकता है पर रूट के अंदर माइनस आएगा क्या, नहीं ना। कोई भी रियल नंबर लोगे तो रियल नंबर ही आ, मतलब आएगा एक्स का वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे कि therefore function f is f is onto function, ठीक है। यहाँ पे सीधे सीधे लिख दीजिए बस, f is onto function, okay. तो पहला हमें क्या प्रूव करना था, वन वन प्रूव कर दिया, ऑन टू प्रूव कर दिया, बहुत अच्छी बात। अब हमको क्या बताना है, इनवर्स बताना है, एफ इनवर्स। तो ये कैसे बताएंगे, चलो ये भी बहुत सिंपल है। सबसे पहली बात, किसी भी फंक्शन का इनवर्स कब एग्जिस्ट करेगा, जब वहां पे वो जो आपका गिवन फंक्शन रहेगा ना वो वन टू वन और ऑन टू, यानी कि अगर आपका फंक्शन वन वन फंक्शन है और ऑन टू फंक्शन भी है तभी उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। समझिए आपका फंक्शन वन वन है और ऑन टू नहीं है तो क्या उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा? नहीं। अगर ऑन टू है और वन वन नहीं है तो एग्जिस्ट करेगा नहीं। मतलब आपका फंक्शन वन वन भी होना चाहिए और ऑन टू भी होना चाहिए, तभी उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। क्लियर है? चलो अभी हम इसको आगे करते हैं। ये सब तो हो गया, ठीक है, यहाँ तक तो हमने कर लिया। अभी आगे क्या बोला गया था, हेंस फाइंड इनवर्स, ठीक है, इनवर्स ऑफ अ फंक्शन। तो ये कैसे निकालेंगे? सबसे पहले यहाँ पे आप लिखिए कि since f is one one and onto function, ये क्या है, वन वन भी है और ऑन टू फंक्शन भी है, so therefore f inverse exist. चलिए अभी हम लोग एफ इनवर्स निकाल लेते हैं। तो ये कैसे आएगा, देखिए यहाँ पर लिखिए as f of x is equal to y, यानी जब हम x का वैल्यू कुछ पुट करते हैं तो हमको y का वैल्यू मिलता है। तो यहाँ पे लिखिए so f inverse y is equal to क्या हो जाएगा, x हो जाएगा, राइट। अब देखो, अब आप सोच रहे होगे ये सब क्या है, है ना। तो देखो x का वैल्यू पुट करते थे तो पहले y मिलता था, अभी y का वैल्यू पुट करोगे ना तब जाके आपको क्या मिलेगा, x मिलेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिखो f inverse y is equal to x का वैल्यू इधर से ले लो five upon three y minus two, five upon three फिर ब्रैकेट के अंदर y माइनस टू, राइट। अब एक काम करो, ये जो y है ना इसको रिप्लेस कर दो x के साथ, ओके। तो यहाँ पे लिखना therefore f inverse x which is equal to five upon three, यहाँ पे y है ना, यहाँ पे लिखना x माइनस टू, समझे। तो ये हो गया जी आपका फाइनल आंसर। बस इतना ही करना था इस सम में, ठीक है। मैं जानती हूँ कि आपको ये सम थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा होगा क्योंकि ये आपके लिए नया है, आप पहली बार सीख रहे हो, है ना। कोई बात नहीं, एक बार मैंने आपको बता दिया, अभी एक बार खुद से प्रैक्टिस करो, ठीक है। एक से दो बार प्रैक्टिस करोगे आपको मतलब याद हो जाएगा, समझ में आ जाएगा कि कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा इसके बारे में चिंता मत कीजिए, बाकी के सारे सम्स एकदम अच्छे से कीजिए, सबके सब तो ईजी है, बस यही थोड़ा बीच में आ गया था, है ना, जो हमने पहले नहीं सीखा था लेकिन अभी आ गया था, कोई बात नहीं, हमने सीख लिया, ठीक है। तो चलिए आप इसको लिखिए, फिर हम लोग आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, तो इसमें देखो ये फंक्शन दिया गया है f of x is equal to four x plus five, ठीक है। तो ये फंक्शन हम कब ले सकते हैं, जब x की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस फोर और लेस देन जीरो, ठीक है। तो अगर ऐसा रहा x का वैल्यू माइनस फोर के इक्वल या फिर माइनस फोर से बड़ा या फिर जीरो से छोटा रहा, तब हम लोग ये फंक्शन ले सकते हैं, अदरवाइज नहीं ले सकते, ठीक है। अभी देखो हमको वैल्यूज किसकी किसकी निकालनी है, तो f of minus one, f of minus two, f of zero if they exist, मतलब अगर ये एग्जिस्ट करेंगे तब जाके आप ये सारे वैल्यूज निकालो, अगर एग्जिस्ट नहीं करेंगे तो मत निकालो। तो चलो हम सॉल्व करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। फंक्शन क्या है यहाँ पे, f of x is equal to four x plus five, ठीक है, फॉर X is greater than और equal to minus four and less than zero okay तो पहला हमें क्या बताना है? एफ़ ऑफ़ माइनस वन यहाँ पे लिख देते हैं एफ़ ऑफ़ माइनस वन ठीक है? तो अब देखो ध्यान से इधर, ये जो माइनस वन है ओके मतलब यहाँ पे देखो x का वैल्यू क्या होगा? माइनस वन होगा, ठीक है? तो माइनस वन क्या इससे बिलोंग कर रहा है? तो जी हाँ क्योंकि देखो अगर मैंने यहाँ पे नंबर लाइन ड्रॉ कर दिया, समझने का कोशिश करना स्टूडेंट, बहुत ही आसान है, minus one, minus two, minus three इधर आएगा, फिर इधर क्या आएगा, माइनस फोर यहाँ पे आ जाएगा, राइट, इस तरीके से होगा। तो यहाँ पे क्या है, माइनस वन, तो बताइए इन दोनों के बीच में माइनस वन आ रहा है ना, इसके और ज़ीरो के बीच में ही आ रहा है, राइट, मतलब ये जो एफ ऑफ़ माइनस वन है इसका वैल्यू यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो माइनस वन बिलोंग्स टू, ये किससे बिलोंग कर रहा है, इससे, ठीक है। तो इसको आप इंटरवल के फॉर्म में कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे ना, इधर क्या है, इक्वल टू है ना, तो यहाँ पे ये वाला ब्रैकेट आ जाएगा, दिस वन ऐसा स्क्वायर वाला, यहाँ पे लिखोगे माइनस फोर कॉमा ज़ीरो, ये देखो यहाँ पे इक्वल नहीं है, मतलब राउंड वाला ब्रैकेट यहाँ पे लगाओगे, समझ में आया आपको। तो minus one belongs to this interval, okay, मतलब यहाँ पे जो एफ ऑफ़ माइनस वन है इसका वैल्यू एग्जिस्ट करेगा। तो अभी हम लोग f of minus one finally निकाल ही लेते हैं। तो एफ ऑफ़ एक्स क्या है, फोर एक्स प्लस फाइव। तो देखो यहाँ पे इससे इसको कंपेयर करो तो एक्स के प्लेस पे क्या पुट करोगे, माइनस वन। तो यहाँ पे हम लिखते हैं फोर इंटू एक्स के प्लेस पे माइनस वन प्लस फाइव। अभी फोर इंटू माइनस वन करेंगे तो minus four plus five, minus four plus five is equal to plus one, यानी कि एफ ऑफ़ माइनस वन क्या आ गया स्टूडेंट, प्लस वन आ गया। ये लीजिए, हो गया आपका क्वेश्चन सॉल्व। देखा आपने कितना आसान था, इंटरवल तो आपको पता ही है ना, सेट्स एंड रिलेशन में सीखा था आपने। मैं आपको बार बार बोलती हूँ कि लाइन से पढ़ो, अगर आप डायरेक्टली ये सेकेंड लेसन पढ़ने के लिए आ जाओगे तो थोड़ा बहुत आपको समझ में आएगा, ठीक है, वैसे पूरा पूरा भी <laughs> समझ में आएगा, लेकिन कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे होंगे जो आप नहीं समझ पाओगे। जैसे कि ये इंटरवल, ये हमने कहाँ पे सीखा था, तो ये हमने फर्स्ट लेसन में सीखा था, समझे, इसीलिए सब अच्छे से पढ़ो। अब हमें क्या बताना है, ये देखो f of minus two, f of minus two मतलब यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या है, माइनस टू है, तो माइनस टू इस इंटरवल से बिलोंग करेगा क्या, तो माइनस फोर और जीरो के बीच में माइनस टू आएगा, जी हाँ आएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे minus two belongs to minus four comma zero, ठीक है, इस इंटरवल से ये बिलोंग करेगा। So therefore f of minus two exist. तो अब यहाँ पे एफ ऑफ माइनस टू निकाल लीजिए, क्या करोगे, एक्स के प्लेस पे माइनस टू पुट करोगे तो four into minus two plus five, तो फोर टू ज़ा eight plus five minus eight plus five, क्या आएगा इसका आंसर, माइनस थ्री आएगा। यहाँ पे लिख दिया मैंने माइनस थ्री, यानी कि एफ ऑफ माइनस टू क्या आ गया, माइनस थ्री, ठीक है। चलिए सेकेंड वन भी हो गया। अब देखो थर्ड वन हमें क्या बताना है, एफ ऑफ जीरो। अब ये लीजिए, यहाँ पे आपके परीक्षा की घड़ी है, क्या है यहाँ पे देखो, अच्छा इसको नंबर डाल के करना चाहिए ना, चलो ए इधर बी और यहाँ पे सी लिख दो, तभी तो पता चले ना अलग अलग है, नहीं तो सब एक ही में मिक्स हो जा रहा है, तो हमें एक ही में मिक्स नहीं करना है। एफ ऑफ ज़ीरो यानी कि x का वैल्यू यहाँ पे क्या है, ज़ीरो। अब जरा बताइए कि ये जो x है क्या ये इस इंटरवल से बिलोंग करेगा? क्या है यहाँ पे माइनस फोर टू ज़ीरो, जिसमें से माइनस फोर क्या है इस इंटरवल में, मतलब इसमें ये आ रहा है और ज़ीरो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। समझने की कोशिश करना। ये लीजिए मैंने यहाँ पे नंबर लाइन ड्रॉ कर दिया, ये ज़ीरो है, minus one, minus two, minus three, minus four, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है, इक्वल है ना, यानी कि हमें, अ, कहाँ से कहाँ तक का वैल्यू लेना है, यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू, ठीक है, इसके अंदर आएगा इस इंटरवल में, जिसमें फोर भी क्या होगा, इंक्लूडेड होगा। फोर क्या है, इंक्लूडेड है। जब इंक्लूडेड रहता है तो हम लोग इस तरीके से इसको डार्क कर देते हैं, ठीक है। अच्छा ज़ीरो बताओ इंक्लूडेड है कि एक्सक्लूडेड है? तो यहाँ पे ऐसे इक्वल है क्या? नहीं नहीं इक्वल नहीं है, बस यहाँ पे लेस देन का ही साइन है। इट मीन ज़ीरो इसमें इंक्लूडेड नहीं है, तो जब इंक्लूड नहीं रहता है तो ऐसे होता है, ये गोला बनाने का और उसको खाली छोड़ देने का, ठीक है। जब, अ, उसके अंदर इंक्लूडेड रहेगा तो गोला बना करके इसको ऐसे पूरा कलर कर देने का, ऐसा भर देने का, ठीक है। तो बताइए क्या इसमें ज़ीरो आ रहा है इस इंटरवल में? नहीं नहीं ज़ीरो नहीं आ रहा है, ज़ीरो तो एक्सक्लूडेड है। तो क्या ये x का वैल्यू मतलब ज़ीरो इस इंटरवल से बिलोंग करेगा? नो। तो यहाँ पे क्या लिखोगे कि x is not belongs to, ठीक है, x does not belongs to this interval, so therefore f of zero does not exist. Okay, f of zero does not exist, समझे? एफ ऑफ ज़ीरो यहाँ पे हम लोग नहीं फाइंड आउट कर सकते, वेरी सिंपल। ओके, तो फाइनली यहाँ पे आपका थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। काफ़ी इजी था, है ना, बस यही चीज़ समझना था, बाकी ये दोनों तो आसान था, बस ये आपको समझ में आना चाहिए इंक्लूडेड और एक्सक्लूडेड होता क्या है। अगर इक्वल रहा मतलब है उसके अंदर आ रहा है, अगर इक्वल नहीं है तो नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए इसको लिखिए, फिर हम देखते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन। देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे सॉल्यूशन लिख देती हूँ। यहाँ पे देखो ये फंक्शन दिया गया है f of x is equal to five minus x for x is between x is greater than और equal to zero less than और इक्वल टू फोर, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज़ दिया गया है, वो क्या, f of x is equal to three, ये दिया गया है, तो हमें ना x का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कैसे करोगे, बहुत ही सिंपल है। सबसे पहली बात यहाँ पे क्या है, f of x is equal to three है ना, तो यहाँ पे देखो मैं लिखती हूँ कि if F of x is equal to three, then क्या हो जाएगा यहाँ पे देखो एफ ऑफ एक्स के प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, क्या है यहाँ पे फाइव माइनस एक्स, लिखिए यहाँ पे five minus x is equal to क्या है थ्री, यहाँ पे लिख दीजिए थ्री, ठीक है। अब एक काम करो, थ्री को इधर ले लो, एक्स को उधर ले लो, तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव माइनस थ्री, इधर हो जाएगा प्लस एक्स, यानी एक्स का वैल्यू हमको क्या मिला फाइव माइनस थ्री कर दो टू, बस इतना सा ही तो था, ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट था, देखो कितनी जल्दी सॉल्व हो गया। अब देखिए एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, तो यहाँ पे देखो f of x is equal to ये दिया है, हमें क्या बताना है f of x minus one. अरे वाह कितना आसान आसान क्वेश्चन है मिसलेनियस एक्सरसाइज के अंदर। चलो करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं f of x is equal to three x square minus five x plus seven, ठीक है। तो हमें फाइंड क्या करना है, we have to find the value of f of x minus one. तो क्या करेंगे हम, एक्स के प्लेस पे अभी क्या पुट करेंगे बताइए, एक्स माइनस वन पुट करेंगे, वेरी सिंपल। तो करते हैं ना, इधर थ्री, इधर एक्स के प्लेस पे x minus one the whole square, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है, फिर माइनस फाइव एक्स, एक्स के प्लेस पे x minus one plus seven. अब आगे करो, इधर थ्री, इसको एक्सपांड करो a minus b the whole square के फॉर्मूले से, तो क्या हो जाएगा x square minus two x plus one minus five का मल्टीप्लाई अंदर करो, five x minus, five into minus one यहाँ पे हो जाएगा प्लस फाइव प्लस सेवन, है ना। अब क्या थ्री का मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट में कर दीजिए, three x square minus three two ज़ा सिक्स होता है, सिक्स सिक्स आ जाएगा, प्लस थ्री वन ज़ा थ्री माइनस फाइव एक्स सात पाँच बारह, ठीक है। अब आगे देखिए क्या होगा यहाँ पर, थ्री एक्स स्क्वायर, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, यहाँ पे हमें एक्स का वैल्यू तो नहीं निकालना, नहीं नहीं बस यही निकालना है तो हो जाएगा ना। अभी देखो सिक्स माइनस सिक्स एक्स और माइनस फाइव एक्स दोनों को प्लस कर दीजिए, इलेवन एक्स, थ्री और ट्वेल्व, यहाँ पे आ गया प्लस फिफ्टीन। तो ये हमें क्या मिला, यहाँ पे लिखिए therefore f of x minus one is equal to three x square minus eleven x plus fifteen. बस ये हो गया आपका फाइनल आंसर, समझे। तो यहाँ पे आपका फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। क्या दिया गया यहाँ पे, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स है थ्री एक्स प्लस ए, ठीक, ये दिया गया है। और फिर यहाँ पे f of one is equal to seven है, तो हमें क्या क्या बताना है, हमें ना ए का वैल्यू फाइंड आउट करना है और एफ ऑफ फोर भी हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है, बस आप ध्यान से देखो। यहाँ पे सबसे पहले ये ले लो f of one, okay, f of one, तो जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे अभी हम क्या पुट करेंगे बताइए, वन पुट करेंगे। तो यहाँ पे थ्री एक्स है तो थ्री इंटू वन हो जाएगा प्लस ए। अब देखो f of one is equal to क्या है सेवन, यहाँ पे लिख दीजिए seven which is equal to three one सा थ्री प्लस ए, अभी थ्री को इधर ले लो, मतलब ए का वैल्यू हमको क्या मिलेगा, सेवन माइनस थ्री हो जाएगा, है ना, थ्री जब इधर आएगा तो माइनस में, यानी ए इज इक्वल टू क्या आ गया, फोर, ठीक है। तो ए का वैल्यू हमको मिल चुका है। अभी हमको एफ ऑफ फोर बताना है, तो बता सकते हैं ना कैसे। देखो ये रहा आपका फंक्शन एफ ऑफ एक्स, यहाँ पे लिखिए देयरफॉर, या फिर नाउ लिख सकते हो, नाउ, ठीक है। F of x is equal to क्या हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस ए के प्लेस पे ए का वैल्यू क्या है, फोर, यहाँ पे लिख दीजिए फोर, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, एफ ऑफ फोर, तो अब यहाँ पे लिखिएगा f of four which is equal to three. अभी देखो जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे हम क्या रखेंगे, फोर रखेंगे, तो यहाँ पे एक्स है इसके प्लेस पे फोर, फिर यहाँ पे फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर क्या आ जाएगा, सिक्सटीन, यानी कि एफ ऑफ फोर हमें क्या मिला स्टूडेंट, सिक्सटीन मिला, है ना। तो बस आप लास्ट में ऐसे आंसर करके लिख सकते हो आंसर में कि a is equal to four and f of four is equal to sixteen, okay. तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हुआ। अब हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। तो यहाँ पर देखिए ये आपका फंक्शन है f of x is equal to a x square plus b x plus two, और एफ ऑफ वन कितना दिया है, थ्री दिया है, एफ ऑफ फोर कितना दिया है, फोर्टी। तो हमें क्या करना है, ए और बी के वैल्यूज फाइंड आउट करने हैं। तो कैसे करोगे, चलो आपको बताती हूँ। सबसे पहले ये ले लो, क्या दिया यहाँ पे, f of one is equal to three, ऐसा दिया गया है, राइट। तो अब ये जो आपका फंक्शन है इसमें आप क्या करोगे, एक्स के प्लेस पे वन पुट करोगे, ठीक है। तो f of x is equal to ये है a x square plus b x plus two, तो अभी एक्स के प्लेस पे वन रखना, तो क्या रखोगे यहाँ पे ए और एक्स है तो यहाँ पे वन का स्क्वायर फिर प्लस बी, एक्स के प्लेस पे वन रखना plus two which is equal to three. समझ में बात आई, क्या किया मैंने, देखो ध्यान से समझो। इधर क्या था एफ ऑफ वन और यहाँ पे एफ ऑफ एक्स में मैंने क्या किया, ये जो यहाँ पे फंक्शन दिया गया था उसमें एक्स के प्लेस पे वन रखा, ठीक है, ज़्यादा कुछ भी नहीं किया है। अब देखो वन का स्क्वायर वन होगा और वन का मल्टीप्लाई ए में करेंगे तो हमें ए ही मिलेगा। यहाँ पे देयर फोर देयर फोर आप लिख, लिख सकते हो, ठीक है। प्लस बी वन सा बी होगा और ये जो टू है ना इसको उस साइड ले लो तो क्या हो जाएगा, देखो इधर थ्री पहले से है, टू उधर जाने के बाद माइनस में हो जाएगा थ्री माइनस टू, ठीक है। अब क्या होगा, a plus b which is equal to three minus two करेंगे तो वन, राइट। अब एक काम करते हैं, बी को उधर ले लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे therefore a is equal to क्या हो जाएगा, वन माइनस बी। इसको आप लिख दीजिए इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। यहाँ से देखो आपको ए का वैल्यू मिला, राइट, वन माइनस बी के फॉर्म में। अब उसके बाद इसको ले लेना, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे, यहाँ पे लिखिए and F of four is equal to forty two, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, ये जो हमारा फंक्शन है इसमें हम x के प्लेस पे फोर रखेंगे। तो सबसे पहले क्या है, ए एक्स स्क्वायर, x के प्लेस पे फोर रखना, फोर का स्क्वायर प्लस बी एक्स के प्लेस पे फोर रखना plus two which is equal to forty two. अब इसको आगे करो, फोर का स्क्वायर क्या होता है सिक्सटीन, मतलब यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन ए और यहाँ पे four b is equal to two को उधर ले लो तो फोर्टी टू माइनस टू हो जाएगा, राइट, समझ में आ रहा है कि नहीं। फिर यहाँ पे sixteen a plus four b which is equal to यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हर एक टर्म को हम लोग फोर से डिवाइड कर देते हैं, है ना, इसको और थोड़ा छोटा करते हैं, राइट। तो हर एक टर्म को जब हम फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, देखो फोर फोर सा सिक्सटीन होता है, फोर ए आ जाएगा प्लस इधर फोर से फोर कट जाएगा, यानी b which is equal to यहाँ पे आ जाएगा टेन, है ना, फोर वन सा फोर और ये जीरो यहाँ पर। क्या किया हमने, इसका रीजन भी आप लिख करके बता सकते हो, dividing both, dividing both sides by four, ऐसे आप लिख दीजिएगा यहाँ पर। मैं लिख करके बता दूं, चलिए बता देती हूँ। Dividing both B O T H, ठीक है, बी ओ टी एच है, both sides by four, okay, ये मैंने लिख दिया। ब्रैकेट थोड़ा अच्छे से बनाते हैं। उसके बाद अभी इसमें देखो हमें ना यहाँ पर किसका वैल्यू मिला था, ए का वैल्यू मिला था वन माइनस बी। तो इस इक्वेशन में हम क्या करते हैं, ये जो ए है ना इसके प्लेस पे वन माइनस बी पुट कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं। यहाँ पे देखो क्या है, फोर, थोड़ा लाइन अच्छे से खींचते हैं, टेढ़ा हो गया है। चलो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, देखिए यहाँ पे लिखिए from one, okay, from one, one से ले रहे हैं ना ए का वैल्यू, इसके लिए फ्रॉम वन लिख देना। यहाँ पे फोर ए, ए के प्लेस पे क्या लिखेंगे, वन माइनस बी, तो यहाँ पे लिख दीजिए वन माइनस बी। उसके बाद क्या है, फोर ए के बाद plus b is equal to ten, तो यहाँ पे लिखते हैं plus b which is equal to ten, right. Four का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो फोर वन ज़ा फोर और यहाँ पे फोर बी आ जाएगा plus b which is equal to ten. फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर माइनस, देखो minus four b plus b, तो यहाँ पे आएगा minus three b which is equal to ten. अब क्या करें, फोर को उधर ले लो तो minus three b which is equal to ten minus four, ten minus four करोगे तो सिक्स आएगा, राइट। थ्री को उधर ले लो, इधर माइनस थ्री बी है, उधर थ्री जाने के बाद क्या हो जाएगा, इस तरीके से डिवाइड में कैंसिल करो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, मतलब बी का वैल्यू क्या आ गया, माइनस टू। यहाँ पे लिखिए therefore b is equal to माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ से हमें b का वैल्यू मिल चुका है। अब क्या करेंगे हम, a का वैल्यू निकालेंगे। तो ये जो इक्वेशन नंबर वन हमें मिला था ना, इसमें हम b का वैल्यू माइनस टू पुट करेंगे, जिससे हमको a का भी वैल्यू मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा putting b is equal to minus two in equation one, ठीक है। तो इक्वेशन वन क्या है ज़रा देख लीजिए, a is equal to one minus b, तो a is equal to one minus b के प्लेस पे माइनस टू लिखना है, यहाँ पे लिखते हैं माइनस टू। अब इसको आगे करिए तो one minus minus plus two, यानी a का वैल्यू हमें क्या मिलेगा स्टूडेंट, थ्री मिलेगा। बस लीजिए, यही तो हमको फाइंड आउट करना था, find the value of a and b। ये देखो a और b, तो a का वैल्यू इज थ्री, b का वैल्यू इज माइनस टू। यहाँ पे लिख दीजिए आंसर करके कि a is equal to three and b is equal to minus two, समझे। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट हो चुका है, इसको लिखिए, फिर हम आगे चलते हैं। चलिए अभी हम क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फंक्शन दिया गया है जिसमें x is not equal to two by five, then हमें क्या करना है, वेरीफाई करना है, verify whether f of f is equal to x। अच्छा ये हमें वेरीफाई करना है, तो कैसे करोगे, बहुत ही सिंपल है, चलो मैं आपको समझाती हूँ। अगर आपने ये समझ लिया फिर जो इसके आगे वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, उसको भी आप कर सकते हो खुद से। चलो देखते हैं, यहाँ पे लिख दीजिए सॉल्यूशन, फिर उसके बाद एफ ऑफ एक्स क्या है यहाँ पे, two x minus one upon five x minus two, जहाँ पर x का वैल्यू टू अपॉन फाइव के इक्वल नहीं है, क्योंकि अगर x का वैल्यू टू अपॉन फाइव हुआ ना तब तो ये डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। हमें ये वेरीफाई करना है, क्या वेरीफाई करना है कि f ऑफ f, ठीक है, f ऑफ f इधर x लिखना इज इक्वल टू एक्स, ये हमको वेरीफाई करना है। मतलब ये लेकर के हम सॉल्व करेंगे ना तो ये आंसर आना चाहिए, ठीक है, left hand side is equal to right hand side आना चाहिए। तो कैसे होगा देखो, हम एक काम करेंगे, क्या करेंगे, ये जो है ना f of f left hand side लेंगे, यहाँ पे लिखिए लेफ्ट हैंड साइड क्या है, एफ ऑफ एफ और फिर यहाँ पर एक्स, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, एफ फिर जाके एफ और यहाँ पे एफ ऑफ एक्स, ठीक है। बस आप ध्यान से देखते जाओ, अभी देखो कैसे आंसर मिलेगा, बहुत ही आसान है, स्टेप बाय स्टेप आप करते जाइए। एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स यहाँ पे क्या है, ये है ना, इसे आप लिख दो इधर ब्रैकेट के अंदर two x minus one upon five x minus two, ठीक। इतना समझ में आ गया कि नहीं, इतना समझे ना कैसे किया, एफ ऑफ एक्स के प्लेस पे ये एफ ऑफ एक्स का वैल्यू यहाँ पे रख दिया। अब क्या करोगे, हमें क्या बताना है, देखो इधर एफ है फिर इधर ब्रैकेट के अंदर ये है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो एफ ऑफ एक्स है ना, ये और ये एक दूसरे के साथ आप कंपेयर करो, तो जब आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पे आपको x का वैल्यू क्या मिलेगा, ये पूरा x का वैल्यू हो जाएगा। मतलब क्या, इसमें जहाँ पे भी x है आप वहाँ पे क्या पुट करोगे स्टूडेंट, ये पुट करोगे, ठीक है। याद है कि नहीं, एक्सरसाइज 2.1 का क्वेश्चन नंबर 9 याद है।
तो वही है यहाँ पे भी, ठीक है। जैसे हम वहाँ पे करते थे फ़ंक्शन का भी फ़ंक्शन, कंपोजिट फ़ंक्शन, ओके। तो अब यहाँ पे लिख, एफ नहीं लिखना है, ठीक है, एफ नहीं लिखना है। अब डायरेक्ट इसमें आ जाओ, F of x is equal to क्या है, two x minus one upon five x minus two. जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे अभी ये लिखना, इधर टू है तो टू लिखना, उसके बाद एक्स के प्लेस पे ये पूरा लिखोगे, ध्यान से देखो, two x minus one upon five x minus two, ये वाला ब्रैकेट लगाओगे तो भी चलेगा ऐसे राउंड ब्रैकेट, ओके। फिर माइनस वन, ये देखो माइनस वन था ना तो माइनस वन लिखा, उसके बाद फिर अपॉन, अब देखो यहाँ पे नीचे फाइव और फिर क्या है एक्स है, तो एक्स के प्लेस पे ये लिखना है, चलो लिखते हैं two x minus one upon five x minus two, ठीक है। फिर क्या है माइनस टू, यहाँ पे लिख दीजिए माइनस टू। अब इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए, आपको मिल जाएगा आंसर, यानी एक्स मिल जाएगा। चलो करते हैं, क्या होगा पता है आपको, टू का मल्टीप्लाई ऊपर कर दो, टू टू ज़ा फोर एक्स, फिर टू वन ज़ा टू, यहाँ पे माइनस टू आ गया, फिर इसके नीचे देखो five x minus two minus one, फिर ये पूरे के अपॉन में फाइव का मल्टीप्लाई इधर ब्रैकेट में करना, फाइव टू ज़ा टेन एक्स हो जाएगा, फाइव का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो minus five upon five x minus two minus two, यहाँ पे क्या आएगा माइनस टू आएगा, जी हाँ माइनस टू ही आएगा, राइट। समझ में आ रहा है कि नहीं? चलिए इतना कर दिया। अब हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, राइट। इसके नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, इसके नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, तो वन का मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो वही आएगा। देखो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, फोर एक्स, थोड़ा ऊपर लिखते हैं ना, अगर नीचे जगह कम पड़ गया तो फिर हमको उधर जाना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे देखो फोर एक्स माइनस टू, फिर देखो ये फाइव एक्स माइनस टू का मल्टीप्लाई वन में करोगे तो वही आएगा फाइव एक्स माइनस टू, और ये माइनस वन है ना, तो सबसे पहले एक काम करो, इधर माइनस और ब्रैकेट के अंदर इसको लिख दो फाइव एक्स माइनस टू, यहाँ पे लिख देते हैं फाइव एक्स माइनस टू, ठीक है। फिर पूरे के अपॉन में क्या आ जाएगा, पूरे के अपॉन में आएगा फाइव एक्स माइनस, देखो फाइव एक्स माइनस टू का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो वही आएगा, यहाँ पे लिख दीजिए फाइव एक्स माइनस टू, समझ में आया। फिर ये अपॉन में, अब यहाँ पे भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वन का मल्टीप्लाई इसमें होगा तो टेन एक्स माइनस फाइव, चलो अब फटाफट से करते हैं, कितना आसान क्वेश्चन है। इधर टेन एक्स माइनस फाइव आ गया, फिर इधर माइनस टू का मल्टीप्लाई, अच्छा टू का मल्टीप्लाई देखो इधर होगा तो टू को ऐसे ही अभी बाहर रहने दो, बाद में हम लोग देखते हैं इसको, इसको आप उधर ले लो तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा उधर जाने के बाद फाइव एक्स माइनस टू, यहाँ पे लिख दीजिए five x minus two, upon में क्या आएगा five x minus two into one करोगे तो फाइव एक्स माइनस टू ही आएगा, यहाँ पे लिख दीजिए फाइव एक्स माइनस टू। बात समझ में आई कि नहीं?
ओके, अब क्या होगा, देखो फाइव एक्स माइनस टू यहाँ पे भी वही, तो इन दोनों को कर दीजिए कैंसिल। अब तो आपका काम और भी आसान हो गया। यहाँ पे लिखिए four x minus two, minus का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो माइनस फाइव एक्स, फिर माइनस माइनस प्लस टू आ जाएगा यहाँ पे, और नीचे क्या आएगा, देखो देखो ध्यान से, इधर ten x minus five minus two का मल्टीप्लाई अंदर करो तो माइनस टेन एक्स और minus minus plus two two ज़ा फोर, ठीक है। कुछ कैंसिल हो रहा है, मतलब इधर से कुछ कैंसिल हो रहा है, ये देखो माइनस टू प्लस टू ये दोनों कैंसिल, उसके बाद यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो plus ten x minus ten x कर दो कैंसिल, फिर माइनस फाइव और plus four, minus five plus four क्या आएगा यहाँ पे, माइनस वन आएगा। इधर क्या होगा, four x minus five x, मतलब यहाँ पे माइनस एक्स आएगा, माइनस से माइनस कट गए, मतलब यहाँ पर क्या आया बताइए, एक्स आया, एक्स के नीचे वन, मतलब उसका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है, बस एक्स लिखने का। तो ये क्या था, लेफ्ट हैंड साइड था, है ना। तो लेफ्ट हैंड साइड को जब हमने सिंप्लीफाई किया तो हमें क्या मिला, राइट हैंड साइड मिला। राइट हैंड साइड में क्या था, एक्स, देखिए यहाँ पे एक्स आ गया, मतलब it is equal to right hand side, है ना। तो जो हमें वेरीफाई करना था वो तो हमने कर लिया, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को हमने इक्वल प्रूफ कर दिया, और यही तो था ये क्वेश्चन। समझ में आया? देखा आपने क्वेश्चन कितना आसान था। बस आपको क्या करना है, वैल्यूज रख करके सॉल्व करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना, नॉर्मल कैलकुलेशन ही है, ठीक है। तो जैसे हमने ये क्वेश्चन नंबर एट किया उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर नाइन को भी करना है, ठीक है। बस वहाँ पे डिफरेंस क्या है, देखो यहाँ पे बस एक ही फंक्शन दिया गया था एफ ऑफ एक्स, उसमें दो फंक्शन दिए गए एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स, ठीक है। तो इसको आप लिखिए, उसके बाद मैं आप लोग को, अ, जो लास्ट वाला क्वेश्चन है वो भी जल्दी से बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें देखो क्या क्या दिया गया, मैं यहाँ पे लिखती हूँ। यहाँ पर एफ ऑफ एक्स दिया गया है, यानी कि पहला फंक्शन क्या है, x plus three upon four x minus five, ठीक है। फिर यहाँ पे जी ऑफ एक्स दिया गया है, चलिए इसको भी लिख लेते हैं। G of x is equal to three plus five x upon four x minus one, ठीक है। तो हमें क्या वेरीफाई करना है, ये वेरीफाई करना है। देखिए क्या दिया यहाँ पे, एफ ऑफ जी, फिर यहाँ पे x which is equal to x, ऐसा हमको वेरीफाई करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, जैसे पिछले वाला किया था वैसे ही करना है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड ले लो पहले, क्या है, एफ ऑफ जी एक्स, इसका मतलब क्या, एफ फिर ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा, जी ऑफ एक्स आ जाएगा, है ना। बहुत अच्छे तरीके से आपको पता है। अब उसके बाद यहाँ पे एफ जी ऑफ एक्स कितना है, ये देखो यहाँ पे three plus five x upon four x minus one, right. अब क्या करेंगे, इसको कंपेयर करेंगे इसके साथ, तो इस फंक्शन में जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे हम लोग क्या पुट करेंगे, three plus five x upon four x minus one put करेंगे और फिर इसको सिंप्लीफाई करेंगे। तो चलिए करते हैं। यहाँ पे एक्स है तो एक्स के प्लेस पे थ्री प्लस फाइव एक्स लिखो, three plus five x upon four x minus one, फिर क्या है प्लस थ्री, यहाँ पे लिख दिया प्लस थ्री अपॉन अब क्या है नीचे देखो फोर एक्स, तो फोर एक्स के प्लेस पे ये लिखना है ना, ये three plus five x upon four x minus one, फिर क्या है माइनस फाइव, ठीक। अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए इधर साइड में करते हैं एक स्टेप और यहाँ पे हम कर सकते हैं, इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए तो थ्री प्लस, या फिर दोनों एक साथ में करेंगे ना, इसको ऐसे ही लिख दो, दोनों एक साथ में हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, फाइव एक्स, उसके बाद इधर प्लस थ्री और इसके अपॉन में क्या है फोर एक्स माइनस वन। ऊपर हमने कुछ भी नहीं किया, जैसा था वैसा ही लिख दिया। इधर फोर का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर फाइव ज़ा twenty x upon four x minus one, यहाँ पे माइनस फाइव, ठीक है। अब करते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। देखिए थ्री के नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, फाइव के नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, तो वन का मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो वही आएगा। ये हम लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो three x plus three plus five x क्या आएगा यहाँ पे, थ्री प्लस, थोड़ा इधर लिखते हैं, इसको थोड़ा ऊपर लिखते हैं, थ्री प्लस फाइव एक्स फिर प्लस, अच्छा इसको उधर ले लोगे तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा मतलब थ्री और फिर ब्रैकेट के अंदर फोर एक्स माइनस वन, ठीक। और फिर ये पूरे के अपॉन में क्या आ जाएगा, फोर एक्स माइनस वन का मल्टीप्लाई इस वन में करो तो वही आएगा फोर एक्स माइनस वन, है ना, कितना आसान। उसके बाद अब उसके बाद ये लो बड़ा वाला डिवीज़न है ना, अब इसका मल्टीप्लाई इसमें, इसका मल्टीप्लाई इसमें, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी एक्स यहाँ पर आएगा। फिर इधर फाइव है तो फाइव लिखना, फिर ब्रैकेट के अंदर फोर एक्स माइनस वन लिख देते हैं, फोर एक्स माइनस वन। फिर इसके नीचे क्या आएगा, तो फोर एक्स माइनस वन का मल्टीप्लाई वन में करोगे तो वही आएगा फोर एक्स माइनस वन, यहाँ पे लिख देते हैं फोर एक्स माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ पे बताओ क्या कैंसिल हो रहा है, तो ये ये कट गए। अब यहाँ पे three plus five x plus three का मल्टीप्लाई अंदर करो, थ्री फोर ज़ा twelve x, three into minus one minus three upon क्या आएगा यहाँ पर, twelve plus twenty x minus five का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी यानी माइनस ट्वेंटी एक्स आ जाएगा, फिर minus five into minus one plus five, okay. अब देखिए यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो जी हाँ, ये दोनों को यहाँ से ख़त्म कर दो। उसके बाद ये देखो यहाँ पे twenty x plus twenty minus twenty x, ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल। उसके बाद क्या आएगा फाइव एक्स और प्लस ट्वेल्व एक्स, तो क्या हो जाएगा बारह पाँच सेवनटीन एक्स, राइट, अपॉन यहाँ पर क्या आएगा तो बारह और पाँच कितना होता है सत्रह, यहाँ पे लिख देंगे सत्रह। अच्छा कुछ कैंसिल हो रहा है, ये दोनों हो रहे हैं ना कैंसिल, तो क्या आया यहाँ पे, ये था आपका लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड को जब हमने सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, एक्स मिला, which is equal to right hand side. Right hand side में क्या है, एक्स है, तो ये हमको मिल चुका है इक्वल, है ना, राइट हैंड साइड के, मतलब जो हमें प्रूव करना था वो तो हमने प्रूव कर दिया। Left hand side is equal to right hand side, बस यही करना था, है ना, ये वेरीफाई करना था। तो देखो हमने वेरीफाई कर लिया, हाँ ये एकदम सही है, ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। यहाँ पे जो ये स्टेटमेंट लिखा गया है f of g is equal to x, ये एकदम राइट है, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 9 भी कंप्लीट होता है और इसी के साथ ही miscellaneous एक्सरसाइज 2 कंप्लीट हो गया पूरा के पूरा, ठीक है। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप ज़रूर Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिएगा और आप लोग मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो बस आप लोग अच्छे से पढ़ते रहो और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमको कमेंट करके भी ज़रूर बताना, ठीक है। चलो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।